हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस अपडेट में हम बात करने वाले हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से निकलने वाली अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है हमारे फ्रेशर्स कैंडिडेट्स के लिए, तो यहाँ पे जो है वो HAL में आपको काम करने का मौका मिलेगा, जो कि एक Navratna central public sector undertaking है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या पोस्ट रहने वाली है, कितनी वैकेंसी है, यहाँ पे आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशंस और एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या फॉलो होने वाला है, यहाँ पे आपको सैलरी जो है वो कितनी मिल जाएगी, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा और यहाँ पे कैसे अप्लाई करते हैं, एग्जाम पैटर्न, एग्जाम कंटेंट क्या रहने वाला है, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आपके साथ बात करने वाला हूँ, वो भी डिटेल के साथ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अपडेट है HAL की तरफ से, जिसका यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर आपको शो हो रहा होगा H R T B E two zero two four zero three. HAL जो है एक Navratna central public sector undertaking है, जो कि एक premier aeronautical industry of South East Asia और जो वो biggest defence and aerospace manufacture है वर्ल्ड में, with 21 production overhaul service divisions and 10 R and D centres. तो दोस्तों बहुत ही बड़ी जो है ये कंपनी है और इसमें आपको काम करने का मौका मिल रहा है, ये बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अब यहाँ पे पोस्ट क्या रहने वाली है इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे जो पोस्ट है वो आपकी ऑपरेटर की रहेगी। इसमें अलग-अलग डिसिप्लिन्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैकेनिकल, फिटर और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक। इसके अलग-अलग आपको यहाँ पे पोस्ट कोड शो हो रहे होंगे, जो भी ट्रेड है वो शो हो रहा होगा और पूरा टेबल आपको दिख रहा होगा जिसमें नंबर ऑफ पोस्ट को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया है कास्ट वाइज। तो यहाँ पे जो फर्स्ट पोस्ट है सिविल की, उसमें आपको दो नम-, वैकेंसी है। फिर इलेक्ट्रिकल में 14 है, इलेक्ट्रॉनिक्स में 6 है, मैकेनिकल में 6 है, फिटर में 26 और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में 4 है। उसका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको शो हो रहा होगा। टोटल 58 वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसमें और चीज़ों के बारे में, जैसे कि आपका इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो आपको पोस्ट कोड शो हो रहा होगा यहाँ पे, post and channel scale trade और क्वालिफिकेशन, यानी सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, इन सब में आपको डिप्लोमा चाहिए। ओके, जो भी डिसिप्लिन है उसी में आपको डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। और लास्ट की जो दो पोस्ट है, जैसे कि फिटर है और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक है, इसमें आपका SSC, SSLC plus NTC होना चाहिए, या फिर आईटीआई प्लस एनएसी या फिर एनसीटीवीटी आपका फिटर ट्रेड में होना चाहिए फिटर के लिए, और आपका इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड में होना चाहिए। ओके, तो यही दोनों जो है वो क्वालिफिकेशंस आपकी होनी चाहिए, लेकिन अलग-अलग डिसिप्लिन में, यानी जो डिसिप्लिन आपको मांगा गया है उसी में आपके ये कोर्स होना चाहिए।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एज लिमिट के बारे में। तो आपकी एज जो है यहाँ पे 28 ईयर होनी चाहिए। ट्वेंटी फिफ्थ मई 2024 तक आपको ये आपकी एज 28 होनी चाहिए अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए। और यहाँ पे ओबीसी के लिए तीन साल का आपको रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा और एससी एसटी के लिए पाँच साल और यहाँ पे पीडब्ल्यूबीडीएस के लिए अप टू यहाँ पे दस साल का रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स की। तो यहाँ पे आपके जो मार्क्स होने चाहिए अनरिजर्व्ड ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 60% और अबव आपका होना चाहिए जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है इसमें एलिजिबल होने के लिए, और एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडीएस के लिए 50% और उसके अबव होना चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो और अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसमें और चीज़ों के बारे में, जैसे कि यहाँ पे आपका सैलरी जो है वो यहाँ पे कितनी रहेगी। तो इंडक्शन चैनल, ओके, तो मैंने कुछ कोड्स आपको यहाँ पे दिखाए थे, जैसे कि मैंने आपको टेबल दिखाई थी उसमें पोस्ट कोड थे, उसमें कोड रहे होंगे। इंडक्शन चैनल डी सिक्स है, उसकी जो डी सिक्स पोस्ट में आती है उसके लिए आपको ट्वेंटी थ्री थाउजेंड मिलेगा। और सी फाइव के जो पोस्ट कोड वाले हैं, जो पोस्ट है उसकी कोड सी फाइव है, उसके लिए आपको ट्वेंटी टू थाउजेंड यहाँ पे सैलरी मिलेगी। ओके, तो मैं बता देता हूँ एक बार के कौन सी डी सिक्स थी और कौन सी सी फाइव थी। तो जो डिप्लोमा वाली जो पोस्ट थी वो डी सिक्स थी और बाकी की जो आपकी I T I, S S C, S S C, L C वाली थी वो आपकी यहाँ पे आ, इसकी थी डी सी फाइव की। ओके, तो इसके लिए आपको डी सिक्स की जो पोस्ट है उसके लिए ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और सी फाइव के लिए ट्वेंटी टू थाउजेंड यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी। इसके अलावा आपको बहुत सारे अलाउंसेस और पर्क्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कि इसके बाद आपका पैकेज जो है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे रहने वाला है। अब ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है, ये चार साल तक आप मैक्सिमम इसमें चार साल तक काम कर सकते हो, ये परमानेंट ये जॉब नहीं है। लेकिन फिर भी चार साल भी आपको यहाँ पे एच एल में काम करने का मौका अगर मिलता है तो बहुत ही बड़ी बात यहाँ पे होती है, बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके लिए ये रहने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे और भी चीज़ों के बारे में, जैसे कि आपका यहाँ पे प्लेस ऑफ पोस्टिंग कहाँ पे होगी, तो नासिक डिवीज़न में आपकी पोस्टिंग होगी और फिर आपका जो है वो ट्रांसफ़र जो है वो हो सकता है आपके एच एल की कोई भी ऑफिस डिवीज़न या फिर बेसिस, ओके, जो भी ऑर्गेनाइजेशन की जो रिक्वायरमेंट रहेगी उसके हिसाब से कहीं भी आपकी पोस्टिंग ट्रांसफ़र जो है वो पोस्टिंग तो आपकी नासिक डिवीज़न में होगी, लेकिन ट्रांसफ़र आपका फिर कहीं भी हो सकता है। और यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, तो यहाँ पे आपका candidates needs to apply online. Okay, तो आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो अगर आप फिल फुलफिल कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, ये आपको चेक करना होगा। Online will be screen as per the eligibility criteria as per the notification. आपका इसमें, इसमें जो है वो रिटन एग्जाम रहेगा, ओके, रिटन टेस्ट रहेगा based on the marks secured in the qualifying examination.
तो उसी के तहत जो है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। अब जो परसेंटेज है वो क्या रहेगा तो वो भी आगे देख लेते हैं कि इसमें रिटन टेस्ट जो है वो कहाँ पे होगा, तो ये नासिक पे होगा। अब इसमें रिटन टेस्ट में आपको ढाई घंटे का ड्यूरेशन मिलेगा, ये थ्री पार्ट्स में होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही इसमें पूछेंगे पूछे जाएंगे। पार्ट वन में आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे General Awareness के, पार्ट टू में आपके जो है वो फोर्टी क्वेश्चंस होंगे इंग्लिश एंड रीजनिंग के, और पार्ट थ्री में हंड्रेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे जो आपके डिसिप्लिन के रिलेटेड होंगे, जिसमें आपने क्वालिफिकेशंस किया है उसके रिलेटेड। अब यहाँ पे हर एक क्वेश्चन यहाँ पे वन मार्क का रहेगा और यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, यानी आपको हर क्वेश्चन के यहाँ पे मार्क्स देने होंगे। इसमें अगर आप किसी मार्क्स किसी क्वेश्चन के आंसर नहीं भी देते हो तो यहाँ पे आपका कोई भी मार्क जो वो डिडक्ट नहीं होगा, तो इसका प्लस पॉइंट है दोस्तों। अब यहाँ पे इसको क्वालिफाई करने के लिए एस सी एस टी के लिए फिफ्टी परसेंट है और बाकी की जो कैटेगरीज हैं तो उसके लिए यहाँ पे सिक्सटी परसेंट है इसमें क्वालिफाई करने के लिए। आगे और बात करते हैं यहाँ पे इसके रिगार्डिंग के इसका जो आपका, अब ये तो मैंने बता दिया है कि रिटन टेस्ट नासिक में होगा, लेकिन डेट क्या रहेगा, टाइम क्या रहेगा, यहाँ पे जो है वो एड्रेस, प्रॉपर एड्रेस क्या रहेगा, ये आपको जो शॉर्टलिस्ट एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनको ईमेल के थ्रू यहाँ पे इसको नोटिफाई कर दिया जाएगा कि यहाँ यहाँ आपको आना है, इस ये डेट है, ये टाइम है। और यही चीज़ें आपको एडमिट कार्ड पे भी मेंशन की जाएगी और यही जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है H W W W dot H A L India dot co dot in, इस पे भी ये लिस्ट जो है वो जारी की जाएगी कि इतने कैंडिडेट्स को जो है वो यहाँ पे कांटेक्ट करके बुलाया जा रहा है और ये आपकी डेट, टाइम और वेन्यू रहेगा। ओके, तो वो चीज़ आपको देखनी है। अब दोस्तों इसका तो एग्ज़ाम पैटर्न आपने देख लिया है। अगर इसकी आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, इसको और इजी बनाना चाहते हो तो आप हमारे ULTIMATE COMBO मटेरियल में एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको ALL-IN-ONE नोट्स और आपको तैयारी का बूस्टर दोनों मिलेंगे। इसमें आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस, वीडियो लेक्चर्स और आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। अब इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप इसमें एनरोल कर सकते हो। दोस्तों अभी यहाँ पे जो है वो ऑफर डेज चल रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो ऑफर जो वो मिस मत करना, जल्द से जल्द इसमें एनरोल कर लेना। तो दोस्तों इसमें और भी यहाँ पे आपको जनरल कंडीशंस क्या है, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस और गाइडलाइंस जो है वो फुल डिटेल्स ले सकते हो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से। तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक भी मैं जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसकी फुल डिटेल ले सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हाउ टू अप्लाई, यानी अप्लाई इसमें कैसे करना है। तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है H A L India dot co dot in पे जाके आपको जो है वो रजिस्ट्रेशन करना होगा और अप्लीकेशन जो है वो यहाँ पे सबमिट करनी होगी, जो आपको ऑनलाइन ही करनी है। तो यहाँ पे जो है वो और कोई दूसरा मोड नहीं है। जो आपको वैलिड और एक्टिव यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालने हैं, ताकि आपको जो भी फ्यूचर में इनके थ्रू अगर आपको कम्युनिकेशन होगा वो इसी के थ्रू होने वाला है, तो आपको ये ध्यान रखना है।
और बेसिक डिटेल्स जो है वो आपको यहाँ पे फिल करनी होगी, कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करने होंगे, तो सही से आपको बेसिक डिटेल्स वगैरह जो है वो चेक करके डालनी है ताकि कोई दो, दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पे आपको फेस ना करनी पड़े। अब दोस्तों इसकी टेंटेटिव डेट्स देख लेते हैं। तो एडवर्टाइजमेंट जो है वो इशू हो चुका था 18 जून से, ओके, तो ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है एप्लीकेशन 18 जून से। ये इसकी लास्ट डेट जो है वो 30 जून रहने वाली है। 30 जून से पहले पहले जो है आप इसमें अप्लाई कर देना। इसकी जो रिटन टेस्ट की डेट है वो भी यहाँ पे आपको बता दी गई है, फोर्टीन्थ जुलाई इसकी एप्लीकेशन, इसकी रिटन टेस्ट जो है वो उसकी डेट यहाँ पे फोर्टीन जुलाई रहने वाली है। तो प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, ये जो पैक है इसमें एनरोल कर लो जल्द से जल्द, और इसमें भी ऑफर डेट चल रहे हैं जैसा कि मैंने कहा, और इसकी डेट भी जो है वो नज़दीक है, तो दोस्तों जल्दी से एनरोल कर लेना। तो दोस्तों इस पूरी वीडियो में हमने इस अपडेट को कवर किया है। आपको I hope कि यहाँ पे आपको सब कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी यहाँ पे अगर आपको कुछ क्वायरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।